बारहवीं कक्षा की हिंदी की पाठ्य पुस्तक आरोह से ये पाठ आप सबके सामने पेश है। पाठ का नाम है नमक। यहाँ पर इस भाग में हम इस पाठ का सार समझेंगे। सार यानी कि summary. Summary के जरिए हम पाठ का जो विषय है उसको बेहतरीन तरीके से समझ पाने में सक्षम होते हैं, लेकिन साथ ही साथ आपको पाठ की line by line explanation समझना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि किसी भी पंक्ति से उठाया हुआ कोई भी बनाया हुआ प्रश्न अगर आपसे परीक्षा में पूछा जाए तो आप उसके उत्तर दे सकें। इसके लिए आपको चैनल पर इस पाठ का line by line explanation पहले से ही मौजूद है, जो मिल जाएगा आपको। ज़रूर पढ़ें और पाठ को बेहतरीन तरीके से समझें। एक लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में इस पाठ से संबंधित मिल जाएगा जो आपको line by line explanation देगा। पाठ को शुरू करते हैं और पाठ को शुरू करते हुए यहाँ पर इस पाठ के जरिए जिस विषय को लेकर बात की गई है उसे समझने की कोशिश करते हैं। नमक कहानी जो है वो भारत पाक विभाजन के बाद, भारत पाकिस्तान का जो विभाजन हुआ उसके बाद की एक कहानी है, जो सरहद के दोनों तरफ के विस्थापित विस्थापित पुनः स्थापना जो की जाए। स्थापना यानी कि यहाँ पर अब क्योंकि विभाजन के बाद की बात हो रही है तो विभाजन में लोगों को पर समस्याएं हुई थी। इधर सरहद के इस पार से उस पार और इस पार से उस पार लोगों का जो आना जाना हुआ है, विस्थापन हुआ है, अपनी जगह बदलना हुआ है, अपनी ज़मीन छोड़ना हुआ है, उसी की दर्द भरी कहानी यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो विस्थापन यानी जो एक जगह छोड़कर दूसरी जगह बसा जाए, पुनर्वासित यानी फिर से बसना, उन लोगों के दिलों को टटोलती हुई एक दिल को छू लेने वाली ये कहानी है। दिलों को टटोलने की इस कोशिश में अपने पराये देश प्रदेश की नई कई प्रचलित धारणाओं पर सवाल खड़े किए गए हैं। विस्थापित होकर आई सिख बीवी आज भी लाहौर को ही अपना वतन मानती हैं। यानी कि लाहौर, यहाँ पर जो सिख बीवी हैं उनकी बात हो रही है, जो विस्थापित हुई हैं और विस्थापित विस्थापित होने के बाद वो आज भी लाहौर को ही अपना वतन मानती है। कहने का अर्थ है कि वो सरहद के पार यानी हिंदुस्तान में है, लेकिन लाहौर को वो अपना वतन आज भी मानती हैं। तो इस तरीके से लाहौर के होने के बावजूद भी हिंदुस्तान में विस्थापित होने की वजह से वो अपने वतन को तो नहीं भूली हैं और इसी तरीके से सरहद के इस पार और उस पार दोनों तरीकों की कहानियों को, दोनों तरफ के लोगों के दिलों को टटोलते हुए यहाँ पर ये बात पेश की जा रही है। तो विस्थापित होकर आई जो सिख बीवी हैं वो आज भी लाहौर को ही अपना वतन मानती हैं और सौगात के तौर पर वहाँ का नमक लाए जाने की फरमाइश करती हैं।
कस्टम अधिकारी नमक ले जाने की इजाज़त देते हुए दिल्ली को अपना वतन बताता है। और इसी तरह भारतीय कस्टम अधिकारी जो सुनील दास गुप्ता का कहना है कि मेरा वतन ढाका है। राष्ट्र राज्यों की नई सीमा रेखाएँ खींची जा चुकी हैं और मजहबी मजहबी यानी धर्म के आधार पर लोग इन रेखाओं के इधर उधर अपनी जगहें बना चुके हैं। इसके बावजूद ज़मीन पर खींची जो रेखाएँ हैं उनके अंतर्मन तक नहीं पहुँच पाई हैं। कहने का अर्थ है भारत और पाकिस्तान के बाद विभाजन होने के बाद जो सरहदें बना दी गई हैं, जो सीमा रेखा तैयार कर दी गई है, उससे लोग तो अपनी सरहदें जान गए हैं, ज़मीन बदल गई है, लेकिन वो रेखाएँ जो हैं उनके मन पर नहीं खींच पाए हैं। जो जिस ज़मीन से जुड़ा है वो आज भी उसको अपना ही वतन मानता है। एक अनचाही अप्रीतिकर, अनचाही जो चाहत में ना हो, अप्रीतिकर जो पसंद ना किया जाए, वो बाहरी बाध्यता ने उन्हें अपने अपने जन्म स्थानों से उनको विस्थापित कर दिया है। यानी सरहदें जो तैयार की गई हैं वो किसी को भी पसंद नहीं आई थी, लेकिन ना चाहते हुए भी लोगों को अपने अपने जन्म जन्म स्थानों को भूल कर उस जगह पर बसना पड़ा जहाँ पर उन्हें मजबूरियाँ ले गईं, पर वह उनके दिलों पर कब्जा नहीं कर पाई। नमक जैसी छोटी सी चीज़ का सफ़र पहचान के मार्मिक पहलू को परत दर परत उखाड़ देता है। अब नमक के जरिए किस तरीके से लोगों के दिलों में जो दर्द छुपा है उसको यहाँ पर दिखाया जाएगा। ये पहलू जब तक सरहद के आर पार जीवित है, जब तक तब तक यह उम्मीद की जा सकती है कि राजनीतिक सरहदें एक दा एक दिन बेमानी हो जाएंगी। तो इस तरीके से एक यहाँ पर आपको छोटी सी बात बताई गई है कि किस तरीके से भारत और पाकिस्तान के बीच विभाजन हुआ। लोगों ने अपने जन्म स्थानों को अपनी मजबूरियों के साथ छोड़ तो दिया, लेकिन जहाँ जो उनका जन्म स्थान था सबने अपने अपने दिलों में उस दर्द को छुपाए रखा है। ज़मीन पर वो रेखा तो खिंच गई, लेकिन उनके मन पर वो रेखा कोई नहीं खींच पाया और उसमें किसी ने भी सफलता नहीं प्राप्त की। साफिया अपने पड़ोसी सिख परिवार के यहाँ कीर्तन में गई थी। वहाँ सिख बीवी को देखकर वह हैरान हो गई, क्योंकि उसकी आंखें, भारी भरकम जिस्म, वस्त्र आदि सब साफिया की माँ की तरह थे। सफिया की प्रेम दृष्टि से प्रभावित होकर सिख बीवी ने उसके बारे में अपनी बहू से पूछा। जब उसे पता चला कि वह सुबह लाहौर जा रही है तो वह लेखिका के पास आकर लाहौर की बातें करने लगी। उसने बताया कि वह विभाजन के बाद भारत आई थी और इस तरीके से सफिया ने बताया कि किस तरीके से विभाजन के बाद वह लाहौर से यहाँ हिंदुस्तान में आ बसी है। उनका वतन तो लाहौर ही है। कीर्तन समाप्त होने के समय सफिया ने लाहौर से कुछ लाने के लिए पूछा। उसने हिचकिचाहट के साथ लाहौरी नमक लाने के लिए कहा और इस तरीके से सफिया ने लाहौर से जब कुछ लाने की बात कही तो हिचकिचाहट के साथ उन्होंने एक लाहौरी नमक लाने की बात कही। वह लाहौर में पंद्रह दिन रुकी और उसके भाइयों ने खूब खातिरदारी की। मिलने वाले अनेक उपहार लेके आए। उसके सामने सेर भर लाहौरी नमक की पुड़िया ले जाने की समस्या थी।
इस तरीके से जब सफ़िया अपने भाइयों के पास जाती है लाहौर, वहाँ पर वो सबसे मिलती जुलती है, सब उपहार लाते हैं, लेकिन उसके मन में एक ही परेशानी घूम रही होती है कि किस तरीके से एक लाहौरी नमक की पुड़िया वो ले जा सके हिंदुस्तान। तो पुलिस अफसर भाई ने इसे गैर कानूनी बताया। सफ़िया का एक भाई जो है पुलिस अफसर था, उसने सलाह दी कि ये गैर कानूनी है तो इसे वो करने की कोशिश ना करें तथा व्यंग्य किया कि भारत के हिस्से में अधिक नमक आया था। और इस तरीके से साथ ही उन्होंने ये भी न व्यंग्य कर दिया कि भारत के हिस्से में बहुत नमक आया हुआ है, अब यहाँ से ले जाने की क्या ज़रूरत है। लेखिका इस पर झुंझला गई तथा नमक ले जाने की उन्होंने जिद की। भाई ने कस्टम की जांच का हवाला दिया तथा बेइज्जती होने का डर दिखाया। और इस तरीके से जब लेखिका ने जोर दिया कि वो नमक ले जाना चाहती है तो भाई ने उसे कस्टम में जो जांच की जाती कस्टम की ओर से उसकी बात बताकर डराने की कोशिश की और बेइज्जती हो जाएगी इसका डर भी दिखाया। लेखिका उसे चोरी से नहीं ले जाना चाहती थी, वह प्रेम की चीज़ को शालीनता से ले जाना चाहती थी, परंतु भाई ने कानून की सख्ती के विषय में बताया। अंत में वह रोने लगी तथा भाई सिर हिलाकर चुप हो गया। और इस तरीके से सफ़िया ने एक कोशिश की कि वो छुप छुपा कर ये चीज़ ना ले जाए, शालीनता से ले जाए और कोई तो तरीका होगा। लेकिन भाई ने, जो कि पुलिस अधिकारी है, उन्होंने ये बात बताई कि किसी भी तरीके से ये चीज़ वाजिब नहीं है कि वो यहाँ से नमक की पुड़िया ले जा सके, क्योंकि ये एक गैर कानूनी काम है। अगले दिन दो बजे दिन को उसे रवाना होना था। उसने सारी रात पैकिंग की, सारा सामान सूटकेस व बिस्तर बंद में आ गया। अब कीनू की टोकरी तथा नमक की पुड़िया ही शेष रह गई थी। गुस्सा उतरने पर भावना के स्थान पर बुद्ध धीरे धीरे हावी हो रही थी। गुस्सा उतरने पर भावना, भावना यानी इमोशंस, और बुद्ध धीरे धीरे हावी हो रहे थे। बुद्ध जो कि शांति के प्रतीक हैं। तो इस तरीके से जब वो गुस्सा थी तो उन्होंने अपने इमोशंस को कंट्रोल किया और बुद्ध धीरे धीरे हावी हो गए, यानी कि शांति से उन्होंने काम लेने की, एक सोचने की, इस पर विचार करने की कोशिश की। उसने कीनुओं के ढेर के नीचे नमक की पोटली छिपा दी। आते समय उसने देखा कि भारत से केले जा रहे थे और पाकिस्तान से कीनू आ रहे थे। कोई जांच नहीं हो रही थी। इस तरह नमक सुरक्षित वहां पहुंच जाएगा। फिर वह सो गई। वह लाहौर के सौंदर्य, माहौल व सगे संबंधियों के बारे में स्वप्न देख रही थी। यानी लाहौर में जितने दिन रही, लाहौर का सौंदर्य तो वो जानती ही थी, उसका आनंद भी उसने उतने दिन उठाया और माहौल और सगे संबंधियों के भी सपने उसने देखे, जिसके स्वप्न देखकर वो आनंद ले रही थी। यहाँ उसके तीन सगे भाई, चाहने वाले दोस्त, नन्हे नन्हे भतीजे भतीजियाँ सब याद आ रहे थे। कल वे लाहौर से जा रही थी, शायद वह फिर ना आ सके। फिर उसे इकबाल का मकबरा, लाहौर का किला, सूरज की डूबती किरणें आदि दिखाई दी। अचानक उसकी आंखें खुल गई क्योंकि उसका हाथ कीनुओं की टोकरी पर जा पड़ा था। उसके दोस्त ने कहा था कि यह हिंदुस्तान और पाकिस्तान की एकता का मेवा है। एकता का मेवा, जिस तरीके से रिश्तेदारी जुड़ती है तो लोग मुंह मीठा करते हैं एक दूसरे का। उसी तरीके से जब लोग एक होते हैं या एकजुट होकर रहते हैं तो उसकी मिठास बनाए रहने के लिए वो मुंह मीठा करते हैं। उसी तरीके से उसके दोस्त ने कहा था कि ये हिंदुस्तान और वह पाकिस्तान की जो एकता है ये उसी का मेवा है। क्या? कीनुओं की टोकरी। कीनू, क्योंकि अभी लेखिका ने बताया कि किस तरीके से पाकिस्तान से कीनू और भारत से केले आ रहे थे, तो ये उनकी एकता के मेवे हैं जो किसी न किसी तरीके से किसी न किसी आधार पर, स्तर पर वो उसको जोड़े हुए हैं आपस में। वह फर्स्ट क्लास के वेटिंग रूम में बैठी थी। उसके भाई ने उसे दिल्ली तक का टिकट खरीद दिया था। वह सोच रही थी कि आसपास टहल रहे लोगों में सिर्फ वही जानती थी कि टोकरी की तह में कीनुओं के नीचे नमक की पुड़िया है। जब सामान कस्टम जांच के लिए जाने लगा तो उसने फैसला किया कि मोहब्बत का ये तोहफ़ा, मोहब्बत यानी अपनी वो सखी के लिए वो जो नमक की पुड़िया ले जाना चाहती थी वो एक मोहब्बत का तोहफ़ा है, उसको चोरी से नहीं ले जाएगी। उसने जल्दी से पुड़िया निकाली और हैंडबैग में रख ली। जब सामान जांच के बाद रेल की तरफ चला तो वह एक कस्टम अफसर की तरफ बढ़ी। वह लंबा पतला खिचड़ी बालों वाला था। उसने उसके वतन के बारे में पूछा। उसने हैरान होकर अपना वतन दिल्ली बताया। लेखिका ने हैंडबैग मेज पर रख दिया और नमक की पुड़िया निकाल कर उसके सामने रख दी तथा उसे सब कुछ बता दिया। सारी बातें सुनकर उसने पुड़िया को अच्छी तरह लपेटकर स्वयं साफिया के बैग में सफिया के बैग में रख दिया तथा कहा कि मोहब्बत तो कस्टम ने से इस तरह गुजर जाती है कि कानून हैरान रह जाता है। अब यहाँ पर जो कस्टम अधिकारी हैं वो क्या कहते हैं, जब शालीनता से और ईमानदारी से नमक की पुड़िया को सफ़िया जो है वो कस्टम के सामने रख देती है तो कस्टम जो है अपने दिल की बात वहाँ पर सामने रखता है कि किस तरीके से मोहब्बत जो है वो कस्टम से गुजर जाती है। यानी जब कस्टम देखता है कि ये मोहब्बत है जो सरहद के इस पार उस पार हो रही है तो वो भी उस पर रोक लगाना पसंद नहीं करते, उनके दिल से ये रोक निकलती नहीं है। और इस तरीके से वो कहते हैं कि मोहब्बत तो कस्टम से इस तरह गुजर जाती है कि कानून हैरान रह जाता है। उसने जामा मस्जिद की सीढ़ियों को सलाम देने को कहा तथा सिख बीवी को भी संदेश देने को कहा। और इस तरीके से जिस तरीके से सिख बीवी ने लाहौर की होने के कारण अपने वतन से एक, एक नमक की पुड़िया मंगाई थी सफ़िया से, उसी तरीके से यहाँ पर कस्टम अधिकारी ने ये बताया कि किस तरीके से वो भी भारत से जुड़े हैं और जामा मस्जिद की सीढ़ियों को सलाम देने को कहा और सिख बीवी को भी संदेश देने को कहा। कहा लाहौर अभी तक उनका वतन है और दिल्ली मेरा।
और आप यहाँ पर देखेंगे किस तरीके से जो सिख बीवी है वो लाहौर की है, लेकिन भारत भारत में है, हिंदुस्तान में है इस वक्त। और कस्टम जो है, कस्टम अधिकारी वो भारत का है, हिंदुस्तान का है, लेकिन पाकिस्तान में है अभी भी। लाहौर अभी तक उनका वतन है और दिल्ली मेरा, तो बाकी सब रफ्ता रफ्ता ठीक हो जाएगा। रफ्ता रफ्ता यानी धीरे धीरे सब कुछ ठीक हो जाएगा। लाहौर उनका वतन है और दिल्ली मेरा वतन है। सफ़िया वहाँ से निकलकर दूसरे प्लेटफॉर्म पर आ गई। यहाँ सभी ने उसे भावपूर्ण विदाई दी। अटारी में भारतीय पुलिस रेल में चढ़ी। एक जैसी भाषा, सूरत, वस्त्र, लहजा, अंदाज आदि के कारण लाहौर खत्म होने व अमृतसर शुरू होने का पता ही नहीं चला। अमृतसर में कस्टम की जांच शुरू हुई तो वह कस्टम अफसर के पास पहुंची तथा अपने पास नमक होने की पूरी बात वहां पर भी उन्होंने कह सुनाई। और इस तरीके से लेखिका बताती हैं कि लाहौर में और इस तरीके से अमृतसर पहुंच गई, उनको इस बात में बिल्कुल भी जरा भी अंदाज़ा नहीं हुआ, क्योंकि दोनों तरफ के ही लोगों की भाषा, सूरत, वस्त्र, लहजा, अंदाज सभी तो एक जैसे थे, फिर भी वो बटे हुए थे। अब जब उन्हें पता चला कि अब अमृतसर में कस्टम की जांच शुरू हुई है तो वो कस्टम अफसर के पास पहुंचती हैं और अपने पास नमक होने की पूरी बात कह सुनाती हैं। अफसर ने उसे साथ चलने को कहा। एक कमरे में जाकर उसने उसे बैठाया तथा दो चाय लाने का ऑर्डर दिया। उसने मेज की दराज से एक किताब निकाली। उसके पहले पन्ने पर लिखा था, शमसूल शमसुल इस्लाम की तरफ से सुनील दास गुप्ता को प्यार के साथ, ढाका 1946। लेखिका के पूछने पर उसने वतन का नाम ढाका बताया। विभाजन के समय वह ढाका में था। जिस दिन वह भारत आ रहा था, उसने उससे एक वर्ष पहले उसकी सालगिरह पर उसके दोस्त ने किताब दी थी। फिर वे कलकत्ता में रहकर पढ़े तथा नौकरी करने लगे। उन्होंने बताया कि हम वतन आते जाते थे। सफ़िया वतन की बात पर हैरान थी। कस्टम अफसर ने कहा कि अब वहाँ भी कस्टम हो गया। उसने अपने वतन की डाब की प्रशंसा की। चलते वक्त उसने पुड़िया सफ़िया के बैग में रख दी तथा खुद उस बैग को उठाकर आगे आगे चलने लगा। और आप यहाँ पर देखेंगे कि कस्टम अधिकारी जो है किस तरीके से उनके दिल की बात यहाँ पर सामने निकल के आती है कि वो वतन की, हर कोई अपने अपने वतन से दूर है, अपनी अपनी जन्मभूमि से दूर है और सब उसको याद करते हैं, लेकिन एक दूसरे के वतन की इज्जत भी हर कोई कर रहा है। हर कस्टम अधिकारी उस नमक की पुड़िया की बात को और ईमानदारी से सुनी हुई बात को इज्जत देता है और किस तरीके से वो व्यवहार प्रस्तुत करते हैं अपने अपने द्वारा कि वो सफ़िया के द्वारा ईमानदारी से नमक की बात बताई जाती है तो वो उसको कई उदाहरण से बताते हैं कि वतन की इज्जत वो भी करते हैं और उसकी मोहब्बत का अंदाज़ा उन्हें भी है। और इस तरीके से सफ़िया का वो बैग जिसमें उन्होंने नमक की पुड़िया रखी थी उसको उठाकर वो खुद भी आगे आगे चलने लगते हैं।
जब सफिया अमृतसर के पुल पर चढ़ रही थी तब वह पुल की सबसे निचली सीढ़ी के पास सिर झुकाए चुपचाप खड़ा था। लेखिका सोच रही थी कि किसका वतन कहाँ है, वह जो इस कस्टम के इस तरफ है या उस तरफ। और इस तरीके से लेखिका जो है दोनों तरफ की स्थितियों को अपनी आंखों से देखती है, महसूस करती है। दोनों के दिलों में, दोनों तरफ के कस्टम अधिकारियों के दिल में जो वतन के लिए मोहब्बत है और सरहद की जो जानकारी है और जो सीमा रेखाएं खींच दी गई हैं उसको जानने के बाद भी वतन के लिए जो इज्जत है, मोहब्बत है, कस्टम अधिकारी के हाथ में इतनी पावर होने के बावजूद भी उस मोहब्बत को किस तरीके से इस पार से उस पार जाना इतना आसान कर देता है और साथ ही उसके दिल में ये प्रश्न खड़ा कर देता है कि लेखिका सोच रही है कि किसका वतन कहाँ है आखिर, वह जहाँ पर वो रह रहा है या फिर असल में जो उसका जन्म स्थान है। तो आखिर किसका असल वतन कहाँ पर है? और इस तरीके से ये एक बहुत बड़ा प्रश्न बनकर लेखिका के दिल में उठ खड़ा होता है।